Assalamualaikum, my name is Nida. Welcome to my YouTube channel. Today we will discuss about verb, which is an important part of parts of speech. Parts of speech क्या है वो मैंने अपने लास्ट लेक्चर में डिटेल से बता दिया है उसका। नाउन की भी इसके अलावा एक अलग से मैंने वीडियो अपलोड की हुई है जिसमें डिटेल से नाउन की सारी जो हैं टाइप्स वगैरह और नाउन किसे कहते हैं, ये कैसे बना है, उस सब के बारे में डिटेल से एक वीडियो बनाई गई है, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। आज हम जस्ट बात करेंगे verb की, verb की टाइप्स की हम बात करेंगे। तो बगैर टाइम ज़ाया किए हम आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम verb की डेफिनेशंस को अच्छे से देखेंगे, समझें कि verb है क्या। तो verb किसी काम के करने, होने या सहने को ज़ाहिर करता है। verb कहते हैं काम को, फ़ेल को। अगर English में इसकी डेफिनेशन देखें, verb are words that show an action, जो भी किसी भी काम को करते हुए, ठीक है, या होते हुए दिखाते हैं। अगर हम एग्जाम्पल एग्जाम्पल्स के साथ देखें तो अहमद ड्राइव्स आ कार, इसमें अहमद क्या है, सब्जेक्ट है, बस ऑब्जेक्ट है और ड्राइव्स यहाँ पे verb का काम कर रहा है। तो अगर हम देखें कि इसमें ड्राइव्स क्या है, तो ड्राइव जो है वो हमारी मेन verb है, यानी कि इस पे काम हो रहा है, ठीक है, ये काम हो रहा है, ड्राइव एक काम है तो ये काम है, इसलिए ये हमारा मेन verb है। अब इसमें ज़माना कौन सा दिखाया जा रहा है, ड्राइव्स करता है, यानी कि अभी वो कर रहा है, करता है, ये उसका काम है करना, बस चलाना, ठीक है, तो ये हमारा प्रेजेंट टेंस में आएगा। उसके बाद नेक्स्ट हमारी एग्जांपल्स में आता है Sana is drinking a cup of tea. A cup of tea क्या हो गया इसमें, ऑब्जेक्ट, सना सब्जेक्ट और ड्रिंकिंग इसमें मेन verb है। अब इसके साथ एक और है इज़, इज़ कहते हैं helping verb को। हेल्पिंग helping verb जो होता है इसे ऑक्सिलरी verb भी कहते हैं। इसका अपना कोई, ये खुद कोई verb नहीं होता, बल्कि इसका काम मेन verb के साथ मिलकर उसकी मदद करना होता है। helping verb जो होता है वो वक्त और काम की मिकदार बताता है। जैसे सना इज़ ड्रिंकिंग, यानी कि वो पी रही है, अ कप ऑफ टी, कॉफ़ी का कप पी रही है। ड्रिंकिंग मतलब पी रही है, यानी कि इसमें ज़माना वो बता रहा है प्रेजेंट कंटिन्यूस, क्योंकि वो पी रही है। तो ये हमें कैसे पता चला, इज़ के साथ हम verb की फ़र्स्ट फॉर्म के साथ I N G लगाते हैं, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूस की बात हो रही है। Sana is drinking a cup of tea. उसके बाद हमारी थर्ड एग्जांपल में आती है वी प्लेड हॉकी। प्लेड किस में आता है, थर्ड फॉर्म आती है पास्ट टेंस में, तो इसमें हॉकी क्या हो गया, फुटबॉल।
हॉकी ये ऑब्जेक्ट हो गया, वी सब्जेक्ट है और प्लेड ये यहाँ पे आता है हमारे पास मेन वर्ब। हम हॉकी खेले, गुजरा हुआ ज़माना है ये, तो यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी। यहाँ से हमें पता चलता है ये पास्ट टेंस की बात हो रही है, गुजरे हुए ज़माने की। नेक्स्ट हमारे पास वही एक बात जो मैंने पहले भी आप लोगों को बताई है कि helping verb ख़ुद कोई verb नहीं होता, बल्कि इसका काम मेन verb के साथ उस मिलकर उसकी मदद करना होता है। helping verb से हम ज़माने का पता लगा सकते हैं, जैसे कि वाज वर, वो helping verb में आता है, वाज था, वर थे, ठीक है। इज़ आर एम से प्रेजेंट की बात हो रही है, वाज वर से विल शैल, तो ये दोनों helping verb हमें, हमें फ्यूचर की बात बताते हैं, यानी कि वो ज़माना जो आने वाला कल है। तो प्लेड से हमें पता चलता है कि हम क्रिकेट खेले या हम फुटबॉल खेले, मेन verb इसमें प्लेड आएगा, verb की थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ से हमें पता चलता है कि पास्ट की बात हो रही है। मज़ीद अगर आगे verb को डिस्कस करें तो verb can also show and state. जो verb होते हैं वो किसी काम के करने की हालत को भी बताते हैं। अगर एग्जांपल्स के साथ देखें तो अहमद इज़ टायर्ड, इसमें अहमद सब्जेक्ट है, टायर्ड उसकी हालत है, उसकी स्टेट है, ये कोई verb नहीं है, तो यहाँ जो मेन verb के तौर पर इस्तेमाल होगा वो इज़ यूज़ होगा, यानी कि अहमद उसकी हालत है, थकना एक उसकी जिस्मानी हालत है, वो कोई verb नहीं है या वो कोई काम नहीं कर रहा है। यहाँ पे इज़ जो है वो as a main verb use होगा। सना वाज एंग्री, एंग्री उसकी कैफियत है, ज़हनी कैफियत है, वाज यहाँ पे क्या होगा, मेन verb के तौर पर यूज़ होगा। ही फील्स इल, तो यहाँ पे जो फील्स होगा वो क्या होगा, मेन verb होगा, इल उसकी स्टेट होगी, ही सब्जेक्ट होगा। मेन verb यहाँ पे फील महसूस करना होगा, तो वो क्या होगा, एक मेन verb के तौर पर यूज़ होगा। मज़ीद इसको आगे ही हम डिस्कस करते हैं कि verbs have different tenses which indicates. जो verb होते हैं उसके डिफरेंट टेंसेस होते हैं जो कि इंडिकेट्स करते हैं, हमें बताते हैं, टाइम बताते हैं, हमें एस्पेक्ट्स बताते हैं। टाइम में हमें क्या क्या बताते हैं कि प्रेजेंट की बात हो रही है, पास्ट की बात हो रही है या फ्यूचर की बात हो रही है। और एस्पेक्ट्स में हमें बताते हैं कि काम कितना रह गया या कितना कंप्लीट हो गया है, जैसे कि कंप्लीटेड है काम या कंटिन्यूस है। इसको हम एग्जांपल्स के साथ देखते हैं, फिर आपको अच्छे से समझ आ सकती है। तो यहाँ पे अगर हम देखें Sana is watching a movie, is क्या हो गया, helping verb हो गया, वॉचिंग मेन verb हो गया। अब इसमें जो helping verb है वो हमें बता रहा है कि कौन से ज़माने की बात हो रही है।
जो वर्क है वॉचिंग, यानी इसका मतलब है कि काम जारी है। सना मूवी देख रही है, यानी कि काम हो रहा है, कंटिन्यूस है। तो इज़ से हमें पता चलता है कि प्रेजेंट टेंस है, यानी कि इससे हमें टाइम पता चलता है। वॉचिंग से हमें पता चल रहा है, मेन VERB से हमें पता चल रहा है कि ये काम कंप्लीटेड है या कंटिन्यूस है। तो यहाँ पे वॉचिंग है, हो रहा है काम, तो work is continuous. Present tense है और काम कंटिन्यूस है, तो इससे हमें पता चलता है ये कौन सा ज़माना बन रहा है, प्रेजेंट कंटिन्यूस। इसी तरह हम अपनी नेक्स्ट जो हमारी एग्जांपल है उसको देखते हैं। Ahmed wrote a letter. Ahmed wrote, wrote third form है, यहाँ से हमें पता चल रहा है कि पास्ट की बात हो रही है। रोट मीन लिखा, माजी में लिखा। आ लेटर लिख दिया, लिखा हुआ ख़त्म हो गया। अगर माजी में बात हो गई है तो वो ख़त्म हो गई है। रोट थर्ड फॉर्म लगी है तो इसका मतलब है कि वो काम जो पास्ट में हो गया तो वो कंप्लीटेड है। यहाँ पे हम बात करते हैं कि इसमें पास्ट टेंस की बात हो रही है, अहमद रोट आ लेटर। तो जो मैंने आपको इसकी डेफिनेशन बताई, verbs have different tenses which indicates time. अब वो टाइम कौन कौन से हैं, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। और एस्पेक्ट्स हमारे पास कौन कौन से हैं, कंप्लीटेड और कंटिन्यूस। तो जो मैंने आपको एग्जांपल्स बताई उससे हम बा बआसानी इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरह से जो टेंसेस हैं, किस तरह से जो verbs हैं वो हमारी मदद करते हैं जानने में कि सेंटेंस में कौन से ज़माने की बात हो रही है, कौन से वक्त की बात हो रही है, किस काम की बात हो रही है और वो काम कितना कंप्लीटेड है और कितना अभी रहता है या कितना हो चुका है, जारी है या ख़त्म होने वाला है, उस सब के बारे में हमें बताते हैं। तो ये थी हमारी आज की VERB के बारे में सारी डिटेल जो मैंने आप लोगों को बताई। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो इंशाल्लाह से टॉपिक होगा वो होगा प्रोनाउन के बारे में और एडवर्ब। इंशाल्लाह आपको जल्द ही पता चल जाएगा कि एडवर्ब किसे कहते हैं। एक एक करके हम अपने सारे parts of speech इंशाल्लाह से पूरे करेंगे। तो अगर किसी किस्म का भी कोई आपको क्वेश्चन है तो मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखें। खुदा हाफिज़।